Hello friends, welcome है आप सभी का आज की हमारी इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में फिर से मैं आप लोगों के लिए Business Studies का एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि समन्वय का अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषा और विशेषता के बारे में हम लोग बहुत ही डीप में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए होंगे तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं कि इस चैनल पर मैं आप लोगों को कॉमर्स से रिलेटेड जितने भी आप लोगों के थ्योरी सब्जेक्ट होते हैं इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को मैं कवर करने का प्रयास करती हूँ। तो चलिए वीडियो को मैं आगे बढ़ाती हूँ। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटा सा मीनिंग से मैं आप लोगों को बता दूँ, समान समन्वय जो होता है, समन्वय से आशय यह है कि जब कोई उपक्रम में कार्य किया जाता है तो उस उपक्रम में जितने भी कर्मचारी वर्कर्स जितने भी होते हैं काम कर रहे होते हैं, वे सभी के बीच में आपसी तालमेल बैठाना ही समन्वय कहलाता है। तो चलिए हम लोग इसका शाब्दिक मीनिंग को आगे समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे साधारण शब्दों में समन्वय का अर्थ यह बताया गया है कि सामान्य लक्ष्यों की पूर्ति हेतु किए जाने वाली सामूहिक प्रयासों में तालमेल बनाए रखना है और समन्वय एक विस्तृत अर्थ वाला शब्द है जिसे विभिन्न प्रकार के विद्वानों ने विभिन्न ढंगों से स्पष्ट किया है। यानी कि साधारणतया एक सिंपल भाषा में समझे और कहे तो जो समन्वय है, जिसे हम लोग इंग्लिश में coordinated कहते हैं, यानी कि लोगों के बीच में एक सामूहिक प्रयास से लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए लोगों के आपसी तालमेल और मतभेद ना हो, इसको कायम रखते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए लोगों में आपसी तालमेल किया जाता है और जो लक्ष्य होता है उस लक्ष्य को प्राप्त करने का कार्य किया जाता है। तो आगे अब हम लोग समझेंगे कि समन्वय की परिभाषा कौन-कौन विद्वानों ने किस प्रकार से दी है, अपनी बातों को किस तरह से रखा है। तो समन्वय के कुछ प्रमुख विद्वानों द्वारा दी गई परिभाषाएं निम्नलिखित हैं। तो फर्स्ट नंबर पे आता है कुंटज और डोनेल के अकॉर्डिंग समन्वय समूह लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु व्यक्तिगत प्रयत्नों से सामंजस्य स्थापित करने के लिए प्रबंध का एक सार है। यानी कि जो समन्वय है, समन्वय में समूह के द्वारा जो लक्ष्य प्राप्त किया जाता है, यानी कि एक समूह बनाकर, एक संगठन बनाकर उस संगठन में लोगों के बीच में आपसी तालमेल मिलाकर जो लक्ष्य निर्धारित किया जाता है और उसे अचीव करने का कार्य किया जाता है, उसे ही समन्वय कहा जाता है। यानी कि इसे एक प्रबंध के सार के रूप में माना जाता है।
दूसरा विद्वान जो मुन्ने तथा रेले हैं, मुन्ने तथा रेले के अकॉर्डिंग समन्वय की परिभाषा इस प्रकार से दी गई है। किसी सामान्य उद्देश्य की पूर्ति हेतु की जाने वाली क्रियाओं में एकता बनाए रखने के लिए सामूहिक प्रयासों की सुव्यवस्था को ही समन्वय कहते हैं। यानी कि मुन्ने तथा रेले क्या कहते हैं, ये जो किसी सामान्य उद्देश्य की पूर्ति हेतु जो भी कार्य किए जाते हैं वे सभी कार्यों को करने में लोगों के बीच में सामूहिक एकता का प्रतीक के रूप में समन्वय को व्यवस्थित किया जाता है और इसे ही समन्वय कहते हैं। और टीड के अकॉर्डिंग क्या बताया गया है, समन्वय किसी संगठन के समस्त विभिन्न साधक अंगों के कार्यों एवं शक्तियों को सुचारू रूप से संचालित करने हेतु जो प्रयास किया जाता है, जिसका उद्देश्य यह होता है कि लक्ष्यों की पूर्ति न्यूनतम फूट और अधिकतम सहयोगात्मक प्रभाव पूर्णता के साथ हो सके। यानी कि टीड का कहना है कि जो समन्वय किया जाता है वो संगठन के समस्त साधन जितने होते हैं वे सभी का प्रयोग करते हुए जितनी भी शक्तियाँ होती है लोगों के आपसी सहमति से लक्ष्य की पूर्ति के लिए न्यूनतम फूट और अधिकतम सहयोगात्मक प्रभाव की पूर्णता को साथ देते हुए कार्य को किया जाता है, तो इसे ही समन्वय कहते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, चलिए अब आगे हम लोग समन्वय की विशेषता को समझते हैं। तो समन्वय की पहली विशेषता क्या निकल कर आती है कि समन्वय सामूहिक प्रयासों की को एकत्रित रखने का कार्य करता है। यानी कि जो समन्वय होता है, सामूहिक प्रयास जितने होते हैं लोगों के द्वारा जो प्रयास किया जाता है वे सभी को एकत्रित रखता है और जो लक्ष्य होता है प्रबंध का उसे पूरा करने का काम करता है। समन्वय विभिन्न व्यवसाय गतिविधियों में एकता लाकर उन्हें उद्देश्यपूर्ण गतिविधि के रूप में सामान्य लक्ष्य की ओर अग्रसित करने का काम करता है। सेकेंड नंबर पॉइंट आता है प्रयासों में एकात्मकता को सुनिश्चित करता है, यानी कि एक मत को सुनिश्चित करने का कार्य करता है और समन्वय व्यक्तियों के प्रयासों में एकता लाता है तथा विभिन्न विभागों को जोड़ने की शक्ति का कार्य करता है। यानी कि जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं, जितने भी विभाग होते हैं कार्य क्षेत्र में, वे सभी को आपस में जोड़ने का कार्य किया जाता है समन्वय के अंतर्गत। नेक्स्ट आता है तीसरा नंबर पॉइंट में फ्रेंड्स, सतत प्रक्रिया, यानी कि ये कंटिन्यूअस चलने वाली प्रोसेस के रूप में बताया गया है कि जो समन्वय है एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, यानी कि ये हमेशा एक निरंतर बनाकर करने वाले कार्य के रूप में बताया गया है। यानी कि ये बताया गया है कि जो समन्वय का कार्य है वो हमेशा किया जाता है और ये आगे भी चलती रहेगी, इसीलिए बताया गया है कि समन्वय एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नेक्स्ट आता है सभी प्रबंध का उत्तरदायित्व है, यानी कि जो प्रबंध है, प्रबंध का ये उत्तरदायित्व तो होता है कि समन्वय प्रत्येक प्रबंधक का कार्य है, यानी कि जो मैनेजर के रूप में कार्य कर रहा होता है उसका यही मुख्य कार्य होता है कि लोगों के बीच में आपसी तालमेल बैठाकर काम करे, ताकि जो प्रबंधक का कार्य है वो कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा अपना गोल्स को बहुत जल्दी पूरा कर सके। सभी स्तर के प्रबंधकों को समन्वय कर कार्य करना पड़ता है। पांचवा नंबर पॉइंट में आता है एक व्यापक कार्य है, यानी कि जो समन्वय है वो बहुत ही बड़े पैमाने में किए जाने वाले कार्य के रूप में बताया जाता है। विभिन्न विभागों की क्रियाएं प्रकृति से एक दूसरे पर निर्भर करती है, यानी कि ये जो विभाग होता है, विभाग में जितने भी कार्य किए जाते हैं वो एक दूसरे पे निर्भर होती है। ये नहीं कि कोई इकलौता व्यक्ति सारे मैनेजमेंट या सारे कार्य को कर सके। जो डिपार्टमेंट होता है वो सभी अलग-अलग डिपार्टमेंट होता है, एक दूसरे से सभी रिलेट होते हैं, तो वे इसलिए समन्वय की आवश्यकता होती है ताकि प्रबंध के सभी स्तर में आपसी तालमेल बना रहे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग समन्वय के अर्थ, परिभाषा और विशेषता को अच्छे से समझें। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर जरूर करें। Thank you.